परदान मंत्री SSV छातर वर्ति योजना की तयारी कर रहें कक्षा 11 के सभी विद्यारतियों का हारदिक स्वागत है आज हम देखेंगे दोस्तों आपके विज्ञान का थर्ड मोडल पेपर इससे पहले हमने सोसल साइंस को पूरा कवर करवा दिया हैं चेप्टर वाइज पूरा से भी करें अपना पूरा सले बस जरूर करें आज हम सईंस क्ड़रें ये दो 5 दिन में पूरा कवर हो जाएगा इसके बाद हम मेथ शूरह करेंगे तो कमेंट मेथ मेथ मेЕТ करवाया था और आज की वीडियो में भी चार-पांच ऐसे प्रश्ण हैं जो की मतलब मान के चलो एक्जाम में आएंगे ही आएंगे तो उनको भी अच्छे से ध्यान से समझना वो में बता दूंगा इस वीडियो में ठीक हैं चलिए आज के प्रश्ण में सुरू कर लेते हैं क अगर कोई नया विद्यारती है तो हमारा डेली का वीडियो डेली पांच बज़े आता है तो आप पांच बज़े के बाद में कभी भी देख सकते हो और अगर वीडियो पसंद आ जाए तो लेकिन लाइक जरूर करना अगर पसंद आ जाए तो चलिए पहला प्रश्ण आपक का खाना बनाने में करते हैं जैसे लोहा हैं सोना हैं चांदी हैं इनके बरतनों का भी यूज कर लें लेकिन फिर हम एलुमीनियम के बरतनों का ज्यादा यूज क्यों करते हैं खाना बनाने के बरतन बनाने में तो यहां पर देखो राइट आंसर क्या हो जाएगा राइट आ पर आगने टच कियाना तो यह पूरे ही भतन को यह गर्म करदेगा। इसको बोटे हैं ताप यह चालकता यहीं चालकता प्लिफन से मालो यहीं ताप इस में चलता हैना मरुग पूरे में फैल जाता है ठीक हैं और। दूसरा हैं इसका उच्छ गलनांक इन दोनों की वज़े से ही हम एलूमीनियम के बरतनों का यूज करते हैं तो राइट आंसर क्या हो जाएगा डी ओप्शन हो जाएगा जो कि कर रहा हैं कि एक और छोता ओप्शन करेक्ट हैं दूसरा क्यूशन आपके सामने प्रतवी की पप जाएगा जो प्रत्वी की पपड़ी है उपरी प्रत्वी सिर्फ यह बात कर रहा है जो तोड़ी सी पपड़ी होती है उसकी पूरी प्रत्वी और नहीं बर्मान यह बात नहीं कर रहा हूं की पपड़ी की कर रहा है तो उसमें सबसे ज़्यदा उधात होती है एलूमीनियम क्या होती है एलूमीनियम तो B option अपना correct हो जाएगा धात वो में उस्मा का सबसे खराब चालक कौनचा है तो right answer हो जाएगा सीसा इसका मतलब यह है कि जैसे मालो यह एक घर है क्योंकि समझना भी जरूरी है दोस्तों यह एक घर है अब एक जिसे माल लेते हैं लकडी जो है ना ठंडी रहे या फिर अगर गर्म भी होगी तो बहुत ही दिरे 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 गर्म होगी इसका मतलब यह है कि इसमें जो उस्मा आरी है ना बार से वह इसमें बहुत ही दिरे दिरे चल रही है अगर इसकी जगर लोहे की होती तो जैसे ही वह यहां गर्म होती ना तो कौन सा इसा तत्व है या इनमें से कौन सा इसी चीज है जो सबसे खराब चाला कि मतलब जिसमें उस्मा बहुत ही दीरे-दीरे चलती है तो राइट आंसर इनमें से हो जाएगा सीसा एनकी कांच में जो उस्मा होती है वो बहुत ही दीरे-दीरे चलती है समझ में आ गया ना अ तो जो म्यूजिक होता है उसमें क्या होता है रस होता है तो रस से तोड़ा बहुत इसे याद कर लेना ठीक है अगला प्रशन आपके लिए हैं कि निम्रिकित में से कौन सी अधातु चमकदार होती हैं बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट किशन और जिन में पांचे किशनों की याद बता रहा था कि चपेंगे चपेंगे उनमें से एक प्रश्ण आपके सामने हैं क्या पोच रहा है द्यान से जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि वह आप से धातु और अधातु पूचेंगे यह साथ जो प्रश्ण और नहglass पूचेगा तो बताओ इनमें क्विस्सी अधातु हैं जो चमकदार होती हैं तो बताओ क्या हो एक लेकिन पिर भी यह चमकदार वहती हैं तो आयो डिन क्या होती हैं यह चमकदार होती हैं ढब इसको कैसे भी याद कर सकते हो वेसे आप आई अधाना चीए आयोडीन ठीक है तो डी ओप्शन अपना करेक्ट हो जाएगा अब देखो आपको प्रशनी पूचेंगे उसको ध्यान से देखना दोस्तों में आपकी प्रेक्षिस अभी इतना खतरनाक करवा देंगे कि मतलब आप एक्जाम में जब ऐसे प्रश्ण देखो गया ना तो आपको लगया था कि अहां यार इनको तुम अलड़ी प्रेक्टिस अच्छे से कर चुके हैं जबकि कहीं सारी विद्यारती सिर्फ नौर्मल तरीके से पढ़ रहे हैं कि बताओ तो इसका कोन सा यह होगा लेकिन आपको तोड़ा सा अलग तरयके से आना है मतलब पढ़ ना है अब देखो यह क्या गयर आ है कि एक तत्यु के बहुत पर्तिग्रिया करने लग जाता है और इसे हवा में खुला नहीं रखा आ सकता यह पाने मैं साथ में परतिग्रिया करता है तो बताओ नेमल लिखते में से कॉनसा हें थखोंधों होगा इसके वैद की बहुत हैं इसकीquela कौन सा ततव हैं जो हवा और पाने के परती बहुत ही ज़्यादा प्रतिकरियासिले यृसा टतव हैं जिसको हवा में खुला एक कोण सा टत ऑशें partager remember uh येयं इसने सारे प्रश्ण बनते हैं वन सब्सक्राश्य में छेdetermृ की नहीं में बहुत ही ज़्यादा इपोर्न हैं तो बताओ इनमें से right answer क्या हो जाएगा इनमें से right answer उपना हो जाएगा आप से कहें na तो भी right हो जाएगा आप से कहें sodium तो भी right answer हो जाएगा तो sodium ही na का मतलब है और na का मतलब ही sodium है तो दोनों ही तरीके से आपको तयार रहना है प्रश्ण एक जामीनर केसे भी पूचे option केसे भी दे दे अगर मैं simple यहां पर na बता देता option में आपके sodium आ जाता तो फिर क्या कर दे इसलिए na को ही क्या करते हैं sodium करते हैं तो आप तयार हो आपको मतलब है यह क्यूशन अच्छा लगा बिल्कुल लगा होगा लगना भी चाहिए यह काफी ज़्यादा important क्यूशन है क्याको से किसको काटा जा सकता है पूचेंगे ही पूचेंगे आप से तो बताओ किसको काटा जा सकता है sodium को नरब क्या होता है sodium हवागे संपर्क मे लिए है लेकिन इससे पहले एक प्रस्ण पूच लेते हैं जिसको मैंने कल के वीडियो में कवर करवाया था और यह वह बी एक्जाम में आने वाला छपने वाला प्रस्ण है तो उसका जवाब सभी विद्यारती दे प्रस्ण यह है अभी मैं ट्रिक भी आपको याद दिलव लेकिन तोड़ा समय ने आपको बताई ही दिया कल की वीडियो कर आपने देखा है तो अभी के अभी आपको आंसर याद आ गया होगा टमाटर को कौन कहता है बेल खाता है और इसलिए उसमें कौन सा अमल पाया जाता है अब यह आप कमेंट करके बताओ हमने एसे याद करव सबसे हल की तरल धातु कोँचिए दियान देना दोस्तों यहां पर क्या पूच रहा है धातु पूच रहा है सबसे हल की तरण धातु कौच चिए तो राइट आंसर अपना हो जाएगा सीएस अब आपका एक काम ओर हैं वाट इस देने मोजिए यान कि जैसे आभी अब हमने knowledge बढ़ेगी और आप आगे इसके लिए मतलब तयार हो जाओगी जिसे आपको कोई समझ में नहीं आया तो आप जोए उसको ढूंड़ोगे तो बताओ CS को इसका पूरा नाम क्या है जिसे मतलब एने को sodium करते हैं तो CS को क्या करते हैं क्या है यह कौन सी धातु यह है बर्मांड में सबसे परत्वी की परपटी पर पाया जाता है ना तो ब्रमांड में और नहीं पूरी प्रत्वी में अब यह पूछ रहा हैं कि पूरे बर्मांड में सबसे परचूर तत्व कौन सा पाया जाता है अब बताओ अगर यहां पर वो आलुमीनियम रख देता तो क्या राइट होता क्या नहीं होता है यह फूच रहा है पूरे बर्मांड की तो राइट आंजर क्या हो जाएगा ही लिया मैने आज का वी दिया इसमें पूरे खट्रे को हुट अठोale और режम आपकी एक्जाम में आने के लाइट्स सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट प्रश्ण है वही में लेकर आया हूं चलिए आगे बढ़ते हैं नेमने लिकित में से कौन सा कार्बन का सुद्धतम रूप है बताओ यह प्रश्ण इंपोर्टेंट हैं कि नहीं है ना इसलिए तो बता रहा हूं अब से आप अच्छे से व हाई साब मचाएगा तो बताओ कौन सा कार्बन का सुद्धतम रूप है तो राइट आंसर क्या हो जाएगा राइट आंसर अपना हो जाएगा हीरा हीरा जो भाई अब यह तो सभी जैसे मालों आप से पूचा जाए कि हीरा सोना चांदी इन में से सबसे ज़्यादा इंपोर या नहीं करती तो देखो दोस्तों अभी हमने पढ़ा था कि सोडियम बाई जाब उसको तो बाई निकाल दो वह तो मतलब किसी को अपना बनाई लेगा उसको हवा में चोड़ दो पानी में चोड़ दो कहीं भी चोड़ दो वह किसी को अपना बना लेगा लेकिन अब क्या उसका तोड़ा सा उल्टा फूज रहा है कि बताओ इन मेंसे कौन शी दातु है जो ठंडे और गर्म पानी के साथ में अगर उसको मिला दे तो उसको कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा ठंडे और गर्म पानी के बात कर रहा है तो राइट अंसर अपना हो जाता है ये फ इफ ये बाइसाब कोई भी इसके साथ करिया नहीं करता गरम और ठंडे पाने के साथ में ठीक हैं ये भी जरूर याद रखें आब आगे बढ़ते हैं निम्रड किते मेंसे कौन सी दातु प्रकरती में अपनी मूल अवस्ता में मौजूद है तो राइट अंसर क्या हो जाएगा right answer क्या हो जाएगा मैं हम देखेंगे कौनसी धातु है जो प्रकरती में अपनी मूल अवस्ता में मौजूद है तो राइट आंसर होती है क्या फिर्स फोती है लेकिन निम्रिकित में से कौन सी धातु हैं जो कमरे के तापमान पर तरल अवस्ता में पाई जाते यहां पर भी दो प्रश्चन आपसे पूछे जाते हैं इसलिए मैं आपको कन्फुजन आपका दूर कर रहा हूं कि आपसे पूछें कि बताओ पुझे कौन सी धातू कम्रे के तापमान पर तरल अवस्टा में पाई जाती है लेकिन अपवाद सोरूप एक ऐसी धातू है जो कम्रे के तापमान पर तरल अवस्टा में पाई जाती है तो right answer अपना हो जाएगा एच जी अब वही भाई एच जी भी दे सकता है और आपको पूरा नाम भी दे सकता है फिर क्या होगा तो एच जी का मतलब होता है पारा क्या होता है पारा तो चाहिए आपसे पारा कहे या पिर आपसे एच जी कहे यह क्या होती है कमरे के ताब मान पर तरल होती है ठीक है समझ पूछ ले दातु की जगह आप उसने लिख दिया अधातु क्या तब भी आप पाराई आंसर करा आओगे नहीं कर गया होगे लेकिन कहीं सारे बच्चे फिर कर रहा हूं सभी को पारा पारा याद हैं लेकिन अब आप अच्छे से देखो अगर आपसे पूछ ले कि बताओ कौ से कम वो तो इस क्यूशन को गलत मत कर गया जाना वरना कहीं सारे बच्चे जो पढ़ने वाले होते हैं बहुत ही चला इंट्रिलिजेंट इंट्रिलिजेंट वो भी इस क्यूशन को जल्दी से पारा कर गया जाते हैं क्या होता है यह कमरे के तापमान पर क्या होती है तरल होती है चलिए पहला अगला क्यूशन देखते हैं और यह क्यूशन हमसे पूछ रहा है कि एक इलेक्ट्रोलाइटिक सेल जो होता है उसमें क्या होता है एक इलेक्ट्रोलाइटिक सेल में क्या होता है तो राइट आंसर होता है और जो धनात्मक और रिनात्मक और यह तरह गया तो पलस वाला पहले आगा और जो वाद में आगा है तो के बाद में आएगा एसे कर लेना वह ना इनमें भी कंफीजन होता है कि पहला कुछा आएक यह पहले आ रहा है तो धनात्मक हो जाएगा किसमें एक एलेक्ट्रोलाइटिक सेल में अगला प्रश्मिया आपके लिए अब देखो वापस गुमा फिराकर व मतलब इंपोर्टेंट क्विशन आ गया होता क्याओं यह ओता कि कि जो धात्मक होति है सब्सक्राइव और नहीं अमली है दात्मक होतीrauen नातो फिरत बनाती जो फिरती parler Examini ॉर नहीं अमली दात्मक होता है यह इंड को उनको वोटें उनके हमण इन में से कौन चाहें तो राइट आंजर हो जाएगा एल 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 एलुमीनियुम तो एलुमीनियुम एसी धात हुए जरूर याद रखे अब भाई सब आगे बड़े उससे पले तोड़ा था अपने बारे में भी जान लेते अपने चैनल के बारे में कहीं सारे नए विद्यार करते हूं आपके सबलता सुनिशत रूप से आपको मिलेगी आपकी मंजिल आपको मिलेगी लेकिन कब जब आप सुरूर आज से हमारे साथ जुड़े हुए होंगे तो क्योंकि दोस्तों आपने कहीं सारे यूट्यूब पर वीडियो देखे होंगे जिन पर भाई सामय ने द पूरा कर लो उसके बाद में ज्यादा पढ़नों अचाते हो तो फिर उनके माध्यम से पढ़ लो क्योंकि सबसे पहले कंप्लीट करना जरूर है पिर आपके पास जतना टाइम होना जतनी ज्यादा वीडियो देख लो उनकी कोई दिक्कत नहीं है लेकिन कम से कम अपने मन के लिए एक बार स्लेबस पूरा कर लो ठीक है तो अपना चनल यही काम करवा रहा है कि डेली पांच वजें सब्जेक्ट वाइज उसमें भी चेप्टर वाइज हम स्लेबस कवर कर रहे हैं दूसरा हमारा इंपोर्टेंट क्यूशंस यह जो पीडिएफ है ना इंपोर्टेंट रहे हैं तो भाइसाब उन लाकों में से आपको कुछ हजारों में आना है तो उसके लिए आपको उनसे काफी ज़्यादा मेनत करनी होगी अगला है हमारे चैनल पर तो सापताही की टेस्ट लिया जाता है संडे को उसको जरूर दें कल भी हमने वीडियो में बताया था कि कु आपको वहां पर अच्छे से 85 परसेंट उसे ज्यादा बना पाऊगे इसलिए आप टेस्ट में अच्छा इसको जरूर करें अगला है कि 20 गंटे आपको सपोर्ट मिलता है यह तो करने की बात नहीं है अना तो यह उन्चा सुर्वे में आपको मिलेगा कहां पर मिलेगा और यह सी बाइ सुनिल के पारटन एप पर जो की काफी अच्छे से आपके तियारी करवाने में आपका स्योग कर रहा हैं तो आप इसको ले सकते हो कोई भी प्रोब्लम आती है तो आप कमेंट में बता सकते हो वहां एप में भी चेट का option है वहां पर भी आप हमसे मेसेज करके बता सकते हो चलिए आगे बढ़ते हैं अब देखो एक और भी आपसे विए हैं कि जो अपना आपने दस्नेमें पढ़ा होगा दें एलकाइन, एलकेन, एलकेन ये तीनों चीज़ें आपने पढ़ी होगी तो जो एलकेन, एलकेन और एलकाइन हैं इन तीनों के जो सुत्र होते हैं आप सभी बच्चों को याद कर लेने हैं ठीक हैं आप सभी बच्चों को क्या करना हैं इनके तीनों के सुत्र आपका अभी कोप लेपहले भी बता दिया और एक अभी और बता रहा हूं कि आपको एलकेई एलकाइन और एलकेण तीनों के सुत्र याद करने अभी मैंने इस वीडियो में नहीं उनको लिए हैं क्योंकि इनमें लिखने में ना जैसे वो था सी एन एच टू यह न यह लिखने में तोड़ा सा दिक्कत होती है यह यह लिखी नहीं पाता है इसका परला सदशिय कोन होता है तो राइट आंचर हो जाएगा एथाइन वैसे तो आता है न तो ऐलकाइन से क्या बनेगा आईन आना से पीचे तो एताइन मिथेन यह बाद में आता है तो इधाइन क्या अगला प्रशन आपके लिए कार मन की सचिण जगता कितनी होती है लेकिन बहुत ही इंपोटेंट भी है वह तो राइट आंसर क्या हो जाएगा चार यान कि कारबं कि सिर्फ कितने से जुड़ा होता है चार उसके बोंड होते हैं चार उसकी क्या होती है सही जगता होती है अगला प्रशन आपके लिए हैं है भाफा नू लेड्ट से संबंद को कहा जाता है पताओ नू लेड्ट से किसको कते हैं तो पर개नामdays का कानुन । का जो लूग होता है उसकोन के लिए कर दा संबंद किसको मनें को पर्षान याद के लो अश्ठक नियम किस सत्वों पर लागू होता है आप पधा वह ना अश्टक का नियम तो बताओ zasad कोさ तत्त हुए जिस पर लागू होता है तो लागू होता है का नियम केरे वता हैं में बाद में झाल एक और वर्त बाद में आवर्त सान में जग मिली थी अब बताओ तो राइट आंठर हो जाएगा जर्मेनियम इन में से पोछ रहा है तो इन चारों में से जर्मेनियम को उस जगह पर बाद में फिट किया गया था जिसको बाद पहले इन्होंने काली छोड़ा था मेंडलीब के समें very very important question mandalive ने तत्वों को सान्य में Style गिया थो mandalive के समें घ्यात तत्वों की संक्या कितनी थी कितने उसने खोज लिए थे तो राइट आंथर हो जाएगा उसकी समें तक कोज खोखे गए थे 63 फोजाएका राइट आंथर क्या ऊजाएगा 63 तो mandalive के समे तक ग्यात ततों की संक्या 63 थी अगला प्रश्ण काफी इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट यह आज में लेकर आया हूं अना तो यह आज आपका वीडियो मतलब धमा के दारों ने वला है वो धातू जो कटोर उरुच गलनांक वाली होती है और विदूत बल्बों के फिलामेंट्स में उप्योग की जाती है तो बताओ क्या है वेरी वेरी इंपोर्टेंट प्रश्ण है कि यह तो आपसे डारेक्ट पूछेगा कि बताओ विदूत जो अपने लट्टू होते हैं उनके फिलामेंट्स में उप्योग की जाने वाली धातू का नाम बताईए यह फिर आपसे प गूगल पर जाकर इसको सर्च करके और यह फिर अगर आपको पले से ही पता हो तो बाइस आप फिर तो सेल्यूट हैं आपको तो उसका जरूर बताए कमेंट करके ठीक हैं अपना अगला प्रश्ण है सबसे हलकी तरल धातू इन में से कौन सी होती है तो आप अभी हमने प्र वह तत्व जिसमें इलेक्ट्रोन खोने की परवर्थी सबसे कम होती है इन में से वह कौन सा तत्व है तो राइट आंसर यहां पर अपना हो जाएगा हीलियम क्यों सब जाएगा हीलियम जो है इसकी सबसे मतलब क्या है इलेक्ट्रोन खोने की सबसे परवर्थी कम है मतलब छ इसका मलबें छोड़ता ही नहीं नहीं देता हैं ऐसे कुछ कर यह याद कर लेना वेसे आपको तो पता होगा बहुत ही इसी हैं अब आज कफ जो वीडियों को समाप्त होने के कजार पर हैं तो अगर आपने अभी तक लाइक हो गया कमेंट हो गया नहीं किया है तो कर देना बा तो उसमें बहुत ही ज़्यदा चाहा है कि आपका एक्जाम क्लेर हो जाए आप जो हैं मतलब इसमें इसकोलर्शिप के लिए आपका नाम आ जाए तो मेरी तो पूरी पूरी कोशिस रहेगी कि आपका नाम आए याए क्योंकि आप इतनी मेहनेद कर रहे हो तो डिजरू करते जो इसके लिए कि आपको एसकोलर्शिप मिले तो चलिए आज का सेकेंड लाश्ट केषिशं देखते हैं समुषोला के तत्वों को क्या कहा जाता हैं आपने और तत्वी सानने की बात चल रही है तो उसमें जो समुषोला के गूरुप सिक्स्टीन के जो तत्व हैं उनको क् पर लगह बोलते हैं लेकिन सबसे कम प्रतिक्रियासिव कोन है कि सबसे कम प्रतिक्रियासिल कई को को खो सकता हैं और को नहीं को सकता अभी हम ने पढ़ा था ही लिया यानि कि वह प्रतिक्रियासील कम है अगला प्रश्ण है दोस्तों अच्छे से याद रखना इनको नियम्न लिकित में से कौन सबसे अधिक हैं सबसे अधिक प्रतिक्रियासील है तो राइट अंसर क्या हो सकता है और इसका अधिक प्रतिक्रियासील यहां पर सबसे अधिक प्रतिकरिया सील है तो यहां पर के पूछा था आसने लेक्ट्रों को सकता है और यह एलेक्ट्रों इन दोनों कुछनों में तोड़ा सा डाउट है यह एलेक्ट्रों खो रहा है वह भी खो रहा है यह प्राप्त कर रहा है फिर दोनों प्रतिकरिया सील कैसे हो गए इनको फोड वीडियो पर नारा है वीडियो को देखने के बाद मैं लेकिन कुछ ज्यादा सी ज्यादा से ज़ादा करो आपको लगे ना कि नहीं बाहिसा बिल्कुल मेरे दिमाग में बेटच कुई बात नहीं तबीभी इनकाision करते रो जहातग करते रो जहातग आपको आपके मंजल नहीं मिल जाती अब एकानेजिने कहाता है जब दे उठो जाको और तब तक मत रुको जब तक आपको सफलता ना मिल है तो वही बात है कि जिनका रिविजन तब तक करते रहो तब तक आपको अपना जो है इसमें सफलता नहीं मिल जाए या एक्जाम इसका नहीं हो जाए आपको लगे ना कि अपनी क्लास के तो कोई नहीं पड़ रहे हैं तो भाई साथ मेरा तो सेलेक्शन शूर है नहीं है भाई मतलब बहुत सुब काम नहीं कहां से अभी मतलब बेश्ट वब लगाब सब्सक्राइब ठीक है तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू सो मच आप वीडियो को लाइट तक देखने के लिए